omshanti. तो आज की इस नुमा शाम की घड़ी में हमारे बीच में पधारे हैं हमारे आदरणीय राजयोगिनी शीलू दीदी जी। एक हाथ हिलाकर हम आपका स्वागत करते हैं, सत्कार करते हैं, अभिनंदन करते हैं। आप जो सभी मोरबी से विशेष भट्टी करने आए हैं, सभी अलग-अलग ग्रुप में होंगे, अर्थात कुछ एक से पाँच, पाँच से दस ऐसे होंगे। तो मैं पहले हाथ खड़ा करवाती हूँ। जो एक से पाँच वर्ष तक ज्ञान में चल रहे हैं वे हाथ उठाएंगे। एक से पाँच के बीच में जिनकी ज्ञान की उम्र है, एक से पाँच, हाँ ठीक है, नीचे करेंगे हाथ। जो पाँच से दस के बीच में है बहुत है। जो दस से पंद्रह के बीच में है वो भी है, नीचे करेंगे। और जो पंद्रह से बीस वो भी है। और जो बीस से ऊपर, अच्छा सब बीस के अंदर वाले हैं। <laughs> तो मिक्स ग्रुप है, कुछ नए भी हैं मतलब। तो इसलिए हर महारथी हमारे बीच में जो आएगा, पुरानों के लिए तो परिचित हैं, लेकिन नयों के लिए उनको हम परिचित कराना चाहेंगे। तो हर महारथी का क्लास आरंभ होने से पहले छोटा सा परिचय देंगे। तो शीलू दीदी जी बाल्यकाल से ही इस ज्ञान मार्ग पर चलते हैं। मुंबई महानगरी से निकले ईश्वर के अनमोल रतन हैं। वहीं पर आपने साइंस में स्नातक की डिग्री प्राप्त की, ग्रेजुएशन किया मुंबई यूनिवर्सिटी से। और फिर 1969 में यहाँ जो पहली ट्रेनिंग चली कुमारियों की, उसमें आपने भाग लिया और वहीं से आपकी आरंभ हुई समर्पित जीवन की यात्रा। और उस यात्रा में बाबा ने आपको सबसे पहले राजकोट, बेंगलोर, हैदराबाद आदि आदि स्थानों पर सेवार्थ भेजा। फिर आप नेपाल भी गए, अफ्रीका गए, मॉरिशस गए। इन सभी स्थानों पर जाकर बाबा की सेवाओं का बीज बोए, सेवा केंद्र खोलने के निमित्त बने। और फिर 76 से आप मधुबन में स्थायी रूप से रहने लगे और यहाँ रहते हुए देश विदेश की सेवाएं करते हैं। आपको हिंदी, अंग्रेजी और सिंधी इन तीन भाषाओं में फ्लुएंसी है, अर्थात धारा प्रवाह बोलते भी हैं और ट्रांसलेशन भी करते हैं। आपकी इसी खूबी ने आपको मधुबन निवासी बनाया, बाबा ने यहाँ का चांस दिया आपको। तो जब आरंभ में आए तो आप शिविर कंडक्ट करते रहे और आज तो आप राजयोग शिविर के डायरेक्टर हैं। साथ साथ एजुकेशन विंग के आप वाइस चेयरपर्सन भी हैं। और हम जानते हैं कि अभी दादियाँ धीरे धीरे अव्यक्त होती जा रही है, संख्या कम होती जा रही है। तो मधुबन के अंदर तो अब जो इन्होंने दादियों से पालना ली है, अब वो रोल हम सबके लिए प्ले करते हैं। हाँ, महसूस करते हैं ना सभी जब यहाँ आते हैं तो, क्योंकि दादियाँ तो नहीं मिलती हैं, लेकिन दादियों की पालना लिए हुए ये अमूल्य रत्न हमें वो पालना देते हैं। और दीदी की विशेषता, जिसको बाबा ने विशेष वरदान दिए हैं, हर की पौड़ी की गंगा है आप, हुँ? और आपके जीवा पर विद्या की देवी सरस्वती सदा विराजमान रहेगी। और सभी जानते हैं कितने मधुर भाषी हैं, नम्र चित्त हैं, उदार चित्त हैं, बहुत प्रतिभाओं से संपन्न, बहुत जिम्मेदारियां कंधे पर हैं, लेकिन बावजूद इसके बहुत ही सरल सबके साथ, बहुत ही निर्माण। और यही कारण है कि आपकी पर्सनालिटी में वो चुंबक जैसा अट्रैक्शन है कि सब कोई खींचे चले आते, निसंकोच आपसे बातें करते हैं, है ना। तो ऐसी प्रतिभावान दीदी हमारे बीच में आप सबके सामने भट्टी का लक्ष्य, संस्कार परिवर्तन योग तपस्या का आधार हमारे सामने दीदी रखेगी उस आधार को। आदरणीय दीदी जी,
आप भी अपना परिचय दो।
शरीर का नाम इंदिरा बहन है। पिछले चौंतीस वर्षों से ज्ञान मार्ग पर चलते हैं और तेईस वर्षों से सेवाओं में जीवन समर्पित किया है। आरंभ में हमने सेवाएं ज्ञान सरोवर में दी, इस पार्क में, जिसके अंतर्गत मनोबल एवं मनसा सेवा नाम की किताब लिखने का सौभाग्य मिला। फिर हम नागपुर को बिलोंग करते हैं तो नागपुर सेवा केंद्र पर रहे और चूँकि इस पार्क से कनेक्टेड थे रमेश भाई उषा बहन के साथ, उन्होंने फिर गामदेवी में रहने का चांस दिया, जहां आज हमारी गुलजार दादी जी रहती हैं। और फिर तो पिछले बारह वर्षों से मधुबन धरनी का सौभाग्य प्राप्त हुआ, तो शीलू दीदी के साथ उनकी सेवाओं में सहयोग देते हैं। omshanti.
और आपके जो भी प्रोग्राम होंगे यहाँ इंदिरा बहन कोऑर्डिनेट करेगी। आपको कुछ भी पूछना है, कुछ भी तो इनसे आप पूछ सकेंगे। omshanti, omshanti, omshanti. मोरबी के बाबा के मुरब्बी बच्चे हैं ना? बाबा मुरब्बी बच्चे किसको कहते हैं? जो बाबा के बहुत लाडले प्यारे सिक्की लदे बच्चे, उनको बाबा मुरब्बी बच्चे कहते हैं। तो मोरबी माना मुरब्बी ऐसे। तो आप बाबा के बहुत लाडले प्यारे मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चे हो। कल्प पहले भी बाबा से पूरा वर्षा लिया था ना, इस कल्प में भी ज़रूर लेंगे, पर उसके लिए तपस्या ज़रूरी है। तो वो तपस्या करने के लिए आप सब यहाँ आए हो और आपका ये कितना बड़ा भाग्य है जो आपको दो टर्न मिले, एक के बाद एक, हाँ, एक के बाद दूसरा। हमारी चंद्रिका बहन मोरबी की बहुत सेवा करते हैं। यज्ञ के प्रति भी उनका कितना प्यार है। बाबा के लिए तो है ही, लेकिन यज्ञ के प्रति भी उनका बहुत प्यार है। और जैसी टीचर होती है ना, स्टूडेंट्स भी वैसे ही होते हैं। तो मधुबन के लिए भी उतना ही प्यार है, इसलिए आपको दो टर्न मिले। तो अपने लिए आप सब ताली बजाएं, हाँ, बहुत भाग्यशाली हो। पर इस भाग्य को अभी आगे बढ़ाना है। कैसे आगे बढ़ाएंगे? इस भाग्य को आगे बढ़ाने के लिए आपको अपना हर श्वास, संकल्प, समय, शक्ति यहाँ सफल करना है। इसलिए ही तो आप सब आए हो यहाँ। वो गोरख धंधों से आप दूर होकर बाबा की छत्र छाया में आए हो, जो ब्रह्मा बाप मम्मा सभी दादियों की तपस्या भूमि है।
भगवान की वरदान भूमि है और जो भी यहाँ आते हैं वो सब परिवर्तित होके जाते हैं। तो ये परिवर्तन भूमि भी है। आत्माएं अपने अंदर शक्ति भर के जाती है और बाबा मधुबन की कितनी महिमा करते हैं। यह सागर का कंठा है तो बादल बन के आते हैं और यहाँ सागर से भरकर जाकर फिर बरसते हैं। या बैटरी अपनी चार्ज करने आते हैं इस पावर हाउस पर। तो आपको यह मौका मिला है चार दिन, अगले आज तो दिन की गिनती करेंगे तो पूरे पाँच दिन आप यहाँ रहकर बाबा के जैसे गोद में अपने आप को अनुभव करेंगे, क्योंकि दुनिया की निगाहों से दूर हैं आप। कोई भी प्रकार का प्रदूषण नहीं है यहाँ, न ध्वनि न ध्वनि प्रदूषण, न वायु प्रदूषण, न जल प्रदूषण और न हाँ, मनुष्यों के नेगेटिव विचारों का प्रदूषण। तो मन का भी कोई प्रदूषण नहीं। और ऐसे सुरक्षित स्थान पर आप आए हो तो जितना लाभ आप यहाँ ले सकते हो अवश्य लें, परंतु उसके लिए बताया ना, हर क्षण सफल करें। तो बाहर की बातों को बिल्कुल याद न करें, ऐसे अनुभव करें जैसे बाबा मुरली में कहते हैं, आज भी कहा, हाँ, मरे बिना तो स्वर्ग में कोई नहीं जाता, स्वर्ग में जाना है तो मरना पड़ेगा, भगवान से मिलना है तो मरना पड़ेगा, है ना। ऐसे कहते हैं कि हाँ, मरे, कोई मरता है तो क्या कहते हैं, भगवान के पास गया, या कहते हैं स्वर्ग पधारा। तो स्वर्ग भी कब मिलता है, भगवान भी कब मिलता है, जब मर जाएंगे, है ना। और बाबा ने तो हम बच्चों को जीते जी मरना तो सिखाई दिया है। कोई वो मरने की बात नहीं है, न भगवान मिलता है उस मरने से, न स्वर्ग में जाते हैं, लेकिन जीते जी मरने से अवश्य हम स्वर्ग के अधिकारी बनते हैं, जिसको बाबा कहते हैं देही अभिमानी बनो। देह से देह के सब संबंधों को भूल मुझे याद करो।
यही तरीका है शिव बाबा का प्यार पाने का, यही तरीका है संपूर्ण बनने का, यही तरीका है घर वापस लौटने का, और यही तरीका है स्वर्ग में ऊंच पद पाने का। तो आप यहाँ चार दिन ऐसे समझो कि हम दुनिया से मर गए। हो सकता है ऐसे कि बच्चे पोते दोते माताएं, हाँ पोते दोते याद तो नहीं आएंगे, और भाई धंधा धोरी याद तो नहीं आएगा, बिजनेस दुकान या कुछ भी, क्योंकि जिम्मेदारियां तो है ज़रूर, हम मानते हैं। और बाबा कहते हैं जिम्मेदारियों को भी निभाना है, छोड़ना कुछ भी नहीं है। लेकिन बाबा ने हमें यह कला सिखाई है कि फंसना भी नहीं है। हर कार्य करो लेकिन न्यारे और प्यारे होकर करो। तो फंसना भी नहीं है, छोड़ना भी नहीं है, और फिर नया भी नहीं जोड़ना है जो बंधन में अपने आप को और बांधो, लेकिन जो है उसको निभाना भी है। पर तीन दिन यहाँ पर उन बातों को भूल जाना है। और हम विश्वास से कहते हैं कि जो आप कार्य छोड़ के आए हो वो और ही अच्छी तरह से चलेगा। ये नहीं कि आपकी उपस्थिति से ही अच्छा चलेगा, आपके बिना भी चलेगा। चलेगा कि नहीं? क्योंकि आप मुए मर गई दुनिया, मनुष्य मर जाता है, उसके दो सेकंड पहले भी सोचेगा मेरा ये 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 फलाना फलाना और मर गया, मानो एक सेकंड में आत्मा उड़ गई, पता ही नहीं चलता है। कहते क्या हो गया, अभी अभी तो बात कर रहा था, अभी अभी तो हंस रहा था, अभी अभी है क्या हो गया, अभी अभी सब अभी अभी, हाँ अभी अभी हो जाता है। गया, आत्मा उड़ गई, प्राण पखेर उड़ गए। कितनी देर लगी? एक सेकंड। तो सब कुछ पीछे रह गया। तो इसीलिए बाबा कहते हैं अब हाँ, बीती को तो बीती करना ही है, लेकिन जो है जिम्मेदारी भी वो तीन चार दिन के लिए बिल्कुल ऐसे भूल जाओ जैसे कि आप उनसे बिल्कुल न्यारे हो। तो इसीलिए वो वो तब होगा जब वो ऐसी देही अभिमानी स्थिति होगी और निरअहंकारी स्थिति होगी।
क्योंकि बाबा कहते हैं निरअहंकारी, आज की बाबा की मुरली थी निरअहंकारी स्थिति। भले हाँ, बाबा के अंतिम बोल थे, ब्रह्मा बाबा के अंतिम बोल हिस्ट्री हॉल में मुरली पूरी करने के बाद 18 जनवरी की रात मुरली पूरी की, नमस्ते किया और उठे और दरवाजे पर हिस्ट्री हॉल के बाबा फिर से अंदर की तरफ मुड़े, बच्चों के आगे झुके और बाबा ने तीन शब्द उच्चारण किए। याद है वो तीन शब्द कौन से? बच्चे निराकारी, निर्विकारी, निरअहंकारी रहना। अच्छा, बच्चों से छुट्टी। बाबा छुट्टी कभी नहीं कहते थे, लेकिन छुट्टी कह करके जैसे बाबा ने छुट्टी ले ली है, नहीं तो वैसे कभी नहीं कहते अच्छा मैं जा रहा हूँ, ऐसे थोड़ी कहते हैं। गुजराती में कहते आओ जो, आओ जो, फिर मिलेंगे, तो फिर मिलेंगे, हाँ फिर मिलेंगे। जाना माना मैं जा रहा हूँ माना कि फिर नहीं मिलूँगा, परंतु ज़रूर फिर मिलेंगे, ऐसे ही कहते हैं हर भाषा में। वो तो विदेश की भाषा में भले कहेंगे गुड बाय, परंतु पश्चिमी संस्कृति में गुड बाय कहते हैं, अंग्रेज़ कहते हैं। परंतु अगर उसकी भी खोज करें तो ये गुड बाय शब्द कहाँ से आया, और ये असली रूप में वो क्या कहते थे एक दो को, जब एक दो के से अलग होते थे, जाते थे, तो यही एक दो को आशीर्वाद देते थे, may God be with you, भगवान आपके साथ रहे, हाँ, God may God be with you, तो भगवान आपके साथ रहे, जैसे आशीर्वाद दे करके जाते थे। पर धीरे धीरे इतना बड़ा शब्द को शॉर्ट करते गए, तो may God be with you, तो उसकी बजाय शॉर्ट कर दिया God by you, God by you, परमात्मा आपके साथ। फिर धीरे धीरे वो गॉड बाय यू भी हट करके गुड बाय हो गया। Good God by you, by E, तो बाय ई तो good good B Y E, B Y E का कोई अर्थ है ही नहीं इंग्लिश में, जो बी वाई ई कहते हैं गुड बाय, तो गुड बाय का बाय का अर्थ क्या है? कुछ नहीं, परंतु ये बाय यू, भगवान आपके पास रहे सदा। तो वास्तव में बाबा भी हम बच्चों को यही कहते हैं, कहाँ भी जाओ बाबा आपके साथ सदा है, यही समझो। मेरे सिर पर छत्र छाया भी है, हाँ मेरे साथ भी है, मेरे आगे भी है, गाइड बनकर आगे भी है और गार्ड बनकर पीछे भी है, मेरी रक्षा कर रहा है। बच्चे आगे जाओ, मैं मैं खड़ा हूँ, मैं उपस्थित हूँ। और गाइड बन कर के मार्गदर्शन भी दे रहा है, साथी बन कर के साथ भी निभा रहा है, और रक्षक बनकर आशीर्वाद का हाथ भी हमारे सिर पर है। तो इसीलिए हम कभी भी अकेले अपने आप को तो समझे ही नहीं, कभी भी नहीं सोचे अरे मैं तो अकेला रह गया, मैं अकेली रह गई। बाबा के बच्चे कभी अकेले नहीं होते, बाबा सदा साथ है। तो बाबा सदा साथ है ये अनुभव करने के लिए विशेष आप यहाँ भट्टी करने आए हो। और आपको जैसे बैज मिला तो लक्ष्य मिल गया, Sanskar Parivartan Yog Tapsya। तो क्या लक्ष्य है कि इस योग तपस्या से हमारे संस्कार परिवर्तित हो जाए, क्योंकि छोटे मोटे कई प्रकार के ऐसे संस्कार हैं जो हमको ही दुख देते हैं। औरों को तो दुख देते ही होंगे, लेकिन हमको भी दुख देते हैं। और जब हमको दुख देते हैं तो औरों को भी तो देते होंगे ज़रूर। तो आज भी बाबा ने कहा किसी को दुख नहीं देना है, कुछ भी हो जाए किसी को भी दुख नहीं देना है, किसी की भी हमारे प्रति बद्दुआ न निकले, हमेशा दुआ ही निकले। बाबा कहते दुआएँ मांगी नहीं जाती है, लेकिन हमारी अगर सदा शुभ भावना शुभकामना है तो कोई हमारे को बद्दुआ नहीं देगा। पर शर्त है कि हमारी शुभ भावना शुभकामना उनके प्रति हो तो अवश्य सबकी दुआएँ ही निकलेगी। और ये दुआएँ आशीर्वाद कहो, दुआ कहो और ईश्वर का वरदान कहो, ये हमको सदा उड़ाता रहेगा, हल्का अनुभव कराता रहेगा। तो इसीलिए संस्कार, जो पुराने संस्कार जिसको हम कहते हैं, और बाबा कहते हैं ये पुराने थोड़ी है, ये तो द्वापर युग के हैं। जो अति पुराने है वो तो सतयुग के संस्कार हैं, वो तो मर्ज हो गए हैं। और जो रावण के संस्कार है वो इमर्ज हो गए हैं। तो ये रावण के संस्कारों को ख़त्म करना है और उसका, उसकी जड़ है ये देह अभिमान। इसलिए आज भी सवेरे बाबा ने निरअहंकारी स्थिति का बहुत सुंदर वर्णन किया।
हाँ, कई भाई बहनें कहते हैं ना कि बाबा ने तीन शब्द जो उच्चारण किए, निराकारी, निर्विकारी और निरअहंकारी। तो निरअहंकारी अलग से क्यों कहा? निर्विकारी में ही निरअहंकारी आ जाता है ना। निर्विकारी माना कोई भी विकार नहीं। तो निर्कामी, निर्क्रोधी, निर्लोभी, निर्मोही, निरअहंकारी, अहंकार भी एक विकार है पांच विकार में से, लेकिन अलग क्यों बाबा ने निरअहंकारी कहा? तो उसके पीछे भी बहुत बड़ा राज है, क्योंकि अहंकार कहो, अभिमान कहो, यही सब विकारों की जड़ है। जैसे रावण के लिए दिखाते ना, एक एक सिर तो काटते गए, काटता गया राम, लेकिन वो सिर फिर जुड़ जाता था। तो जब तक उसको नाभि में नहीं मारा तब तक रावण मरा नहीं। तो सब विकारों की जड़ है ही देह अभिमान, और उसका विकराल रूप है देह का अहंकार। उसके छोटे छोटे रूप बहुत है। इसको बाबा कहते हैं अहंकार चलो इतना न भी हो, लेकिन अभिमान, मैंपन तो बहुत आता है। चलो इतना अभिमान भी न हो, परंतु थोड़ा भी रोब दिखाना, ये भी तो अहंकार का ही रूप है। चलो रोब भी न दिखाए पर थोड़ा सा आवेश आ जाए अंदर ही अंदर, हाँ भले मुख से कुछ न कहे, परंतु अंदर ही अंदर जैसे आवेश कहते हैं ना, वो आ जाए। चलो वो भी न सही, पर थोड़ा सा नाराज़गी दिखा दे, तो ये भी सब अहंकार के अंदर ही आता है। चलो नाराज़गी न भी दिखाए, लेकिन किसी ने कुछ कहा तो फीलिंग आ गई, इसने ऐसे मुझे क्यों कहा, क्यों कहा, क्या ऐसे हूँ क्या मैं, तो मुझे मेरी इंसल्ट कर दी, ये थोड़ी सी फीलिंग भी आ जाए, ऐसे लगे कि मेरा स्वमान को ठोकर लगी, तो माना ये स्वमान नहीं है, ये अभिमान है। वो अभिमान को ठोकर लगी तभी अब अपमान महसूस किया तो फीलिंग आई, वो भी ना आवे, तो ये अंश मात्र भी ना आवे, इसलिए निरअहंकारी को अलग किया। क्योंकि काम, क्रोध, लोभ, मोह ये मोटे विकार तो चलो सहज जीत लेते हैं। बाबा के बन गए, बाबा ने कहा बच्चे पवित्र रहना है, वो पवित्रता जीवन में अपना ली, ब्रह्मचर्य अपना लिया, घर गृहस्थ में रहते कमल फूल समान रह रहे हैं, बहुत अच्छा। नष्टो मोहा भी है, हाँ सब बाबा का है, अपने आप को ट्रस्टी समझ करके चल रहे हैं, ये तो बहुत अच्छा है। इसीलिए काम, क्रोध, लोभ, मोह को तो सहज है जीतना।
अगर कोई आपको कहे कि भाई आपने क्रोध को जीता, आप कहेंगे हाँ जीता है, लेकिन ये छोटी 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 बातें, तो ये भी एक विघ्न बन जाती है। वो हमको उड़ने नहीं देगी, सदा खुशी में रहने नहीं देगी, डबल लाइट रहने नहीं देगी, बाबा से दूर भी कर सकती है। थोड़ा सा माया को मौका मिलता है आने का, वो छोड़ेगी नहीं। जैसे चोर को जरा सा भी कुछ भी खुला मिलता है वो घुस सकता है, हाँ, आ सकता है। तो माया भी चोर है, माया एक बिल्ली की तरह है, वो देखती रहती है हाँ, कहाँ पर कुछ रखा है, कोई ना हो तो मैं जाऊँ। तो इसलिए माया से इतना बच्चों को सावधान रहना है, क्योंकि इस समय हमारी हाँ, माया से युद्ध है। माया कैसे कैसे आती है बाबा हर मुरली में सुनाते हैं। कभी माया नाक से पकड़ती है, नाक से कैसे पकड़ती है, जैसे अभी मास्क लगाते हैं ना तो नाक पर तो लगाना चाहिए, पर नाक पर नहीं लगाते, यहाँ लगा देते हैं। हाँ? तो क्योंकि श्वास लेने में तकलीफ होती है, क्योंकि नाक पर भी लगाया तो, तो फिर नीचे कर देते हैं। तो माया नाक से पकड़ती है, वो तो पता ही नहीं चलता है। जब नाक से कोई पकड़ता है तो उस समय जैसे सांस घुटता है, है ना, इसलिए तो मास्क को बार बार <laughs> नीचे करते हैं, तो सांस घुटता है। तो माया भी ऐसे सांस घोट देती है। कैसे कन्फ्यूजन, मूंझ जाते हैं, क्या ये सच है, निश्चय डामाडोल होता रहता है, निश्चय हिलता रहता है, तो इतने मूंझ जाते हैं। ये माया ने नाक से पकड़ा है। फिर माया कान से पकड़ती है, कान से पकड़ती माना परचिंतन, हाँ, इस क्या कहा क्या कहा, उसके लिए क्या कहा, फलाना फलाना फलाना, परचिंतन। तो कान बड़े खुल खोल देते हैं परचिंतन सुनने के लिए। तो ये माया ने पकड़ा है। हाँ, फिर क्या करती है माया, हाँ, थप्पड़ मारती है। बाबा कहते हैं ना, चमाट मारती है। तो थप्पड़ जब किसको मारा जाता है तो क्या करता है, साइड में मुंह साइड में हो जाता है। तो जब माया थप्पड़ मारती है माना साइड में हो जाता है मुंह, ऐसे माना हाँ ये क्या कर रहा है, वो क्या कर रहा है, वो क्या कर रहा है, वो क्या ऐसे क्यों कर रहा है, इसको ऐसे नहीं करना चाहिए, ये सब नहीं होना चाहिए। बाबा कहते हैं आपका क्या जाता है, हर एक का पार्ट अपना अपना है, आपका क्या जाता है। कोई एक्टर एक्टिंग करने के लिए मंच पर आता है, हर एक को अपना अपना पार्ट मिला हुआ है। तो जो एक्टर को एक्टिंग करनी है वो अपना पार्ट देखेगा या दूसरों का पार्ट देखेगा? वो दूसरों का पार्ट देखना ये डायरेक्टर का काम है, ये एक्टर का काम नहीं है। एक्टर को क्या करना है, केवल अपना पार्ट देखना है, मुझे क्या बोलना है, मुझे क्या बोलना है, तो अपना ही उसको ध्यान है। तो हम भी तो सब एक्टर्स हैं ना, तो ये क्या कर रहा है, वो क्या कर रहा है, हमको कोई ड्यूटी थोड़ी मिली है कि ये क्या कर रहा है, ये क्यों कर रहा है। इसलिए हम दूसरों को क्यों देखें, और दूसरों को देखेंगे तो फिर क्या होगा, दो बातें आएगी। अब उसकी स्थिति ठीक नहीं है तो हमारी स्थिति बहुत अच्छी है तो अभिमान आएगा, मैं इनसे अच्छा हूँ। और अगर दूसरे की स्थिति देखी तो वो बहुत अच्छी है तो हीनता की भावना आएगी, हाँ ये तो इतना अच्छा है, मैं ऐसा अच्छा नहीं हूँ। तो हीनता की भावना आएगी या अभिमान आएगा। अब दोनों से हमें परे जाना है, हमको आत्मा के स्वमान में रहना है। जो आत्मा के मूल गुण हैं उनके उन, उनके भान में रहना माना स्व के मान में रहना। तो जब स्व के मान में रहेंगे तो अभिमान तो आएगा ही नहीं। तो न अभिमान उस, उस रूप में जो हम दूसरों से अपने आप को बड़ा माने, न उस रूप में कि अपने आप को हीन माने, वो भी अभिमानी है। तो इसीलिए बाबा कहते हैं माया कैसे थप्पड़ मारती है। फिर माया क्या करती है, हाँ, फिर ठोंसा मारती है ना, वो बॉक्सिंग करते हैं और बॉक्सिंग करके गिरा देती है। तो कोई न कोई विकार के वश होकर के ज़रूर गिर जाते हैं, और गिरा दिया तो फिर बेहोश भी हो जाते हैं, और हो सकता है मर भी जाते हैं। हाँ, ऐसे होता है ना, बहुत होते हैं हम। तो मर भी जाते माना बाबा की दुनिया से मर गए, माया की दुनिया में जाके जन्म लिया फिर से। तो देखो कहाँ तक माया पहुँचा सकती है। और फिर चलो दुनिया से यहाँ से गए ठीक है ना, अच्छा चले गए, लेकिन केवल जाते नहीं हैं, फिर ट्रेटर बन जाते हैं, नाम बदनाम करते हैं। है अपनी कमज़ोरी, लेकिन अपनी कमज़ोरी नहीं देखते हैं, परंतु यज्ञ का नाम बदनाम करते हैं। तो बाबा कहते हैं उनको क्या सज़ा मिलेगी। आज बाबा ने कहा धर्मराज की उनको बहुत कड़ी सज़ा मिलेगी, सौ गुणा। और अगर कोई महारथी हो, अगर वो ऐसे करे तो बाबा ने कहा ट्रिब्यूनल बैठेगी। ट्रिब्यूनल माना एक जज नहीं जजमेंट देता है, वो पांच जज होते हैं, वो उनकी बेंच होती है, वो पूरे सब के सब जो निर्णय दे फिर उस अनुसार सज़ा मिलती है। तो आप सोचो कितनी बड़ी सज़ा होगी। तो इसीलिए बाबा कहते हैं बच्चे सावधान हो जाओ, माया पछाड़ेगी।
इसलिए हम कई बार कहते हैं, देखो पहले ज़माने में जब योद्धे युद्ध करने जाते थे तो उनके पास तीन अस्त्र शस्त्र होते थे, तीन बस, ज़्यादा नहीं। एक हाथ में तलवार होती थी, दूसरे हाथ में ढाल होती थी और कवच पहनते थे। तो तलवार तो होती थी आक्रमण करने के लिए और ढाल होती थी अपनी रक्षा करने के लिए, और कवच जो लोहे का पहनते थे वो भी रक्षा के लिए। तो आक्रमण करने के लिए केवल एक शस्त्र तलवार, और अपनी सुरक्षा करने के लिए ढाल और कवच। तो दो शस्त्र रक्षा के लिए और केवल एक शस्त्र आक्रमण करने के लिए। तो अपनी रक्षा बहुत ज़रूरी है, हर वक्त ज़रूरी है। इसलिए माया से सदा सावधान रहें, कहीं से भी आ जाएगी, किसी भी रूप में आ जाएगी। पेपर आना अलग बात है, ये पेपर समझ करके हम पास होंगे ज़रूर, पर ये पेपर कैसा है? पेपर टाइगर है, बाबा कहते हैं। शेर मेरे सामने आ जाए परंतु तो हम डर सकते हैं, लेकिन पता चले ये शेर नहीं, ये तो कागज़ का शेर है, तो डर खत्म हो जाएगा। तो ये कागज़ का शेर, हम डरते क्यों हैं माया से? अभी तो उसके जाने का समय है। इसलिए बाबा कहते हैं यहाँ शेरनी शक्ति बनना है। तो वो शक्ति कहाँ से आएगी? जब सर्वशक्तिवान से हर वक्त कनेक्शन होगा, हर वक्त हमारी बैटरी चार्ज होती रहेगी। तो सदा ही चार्ज रहे बैटरी। इसलिए योगी भी केवल एक आध घंटे का नहीं, जिसको बाबा कहते हैं सदा का योगी। हमारी चाल चलन, चेहरा, हमारी बोल, उन सब से भी योगी की भासना आवे। हम्म? मम्मा कई बार कहती थी, हम चलते हैं ना, कभी कभी चलते हैं तो ठप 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 करके चलते। तो मम्मा कहती थी, ये धरती को भी दुख क्यों दे रहे हो? <laughs> धरती को भी दुख दे रहे हो, ठप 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 ना। चप्पल कईयों के ऐसे होते। आप लोग भी मैं देखा चप्पल नीचे उतार के आए, नीचे नहीं उतारने का, कुछ एक ने ऊपर उतारा है, पर नीचे उतारेंगे तो सीढ़ियों पर तो थोड़ी मिट्टी होती है, धूल, फिर ये अंदर आएंगे तो यहाँ मिट्टी होगी। इसीलिए भले बाहर लगाएं, लाइन में लगाएं चप्पल, इनकी भी डिसिप्लिन रखेंगे, अपना जूता चप्पल लाइन में रखेंगे तो सहज होगा ढूंढना भी। तो इसीलिए मैं देखा नीचे रखा था, नीचे कहीं उतार के आए ना, तो अभी अंधेरा है, अब अपना चप्पल ढूंढेंगे नहीं मिलेगा, दूसरे का ही पहन लेंगे। <laughs> तो इसीलिए नीचे नहीं उतारना, यहाँ जो पैसेज है ना, हाँ, यहाँ ही उतरवाना। तो इसीलिए तो किसी भी प्रकार का बाबा ने हमें हाँ, सब बातों से न्यारा बना दिया है। तो आप यहाँ आए हो वो छोटे छोटे संस्कार अपने अंदर निरीक्षण करने, जिसको बाबा कहते हैं आत्मनिरीक्षण करो। जो बाबा हमको इतना लक्ष्य ऊंचा देते हैं, बाप समान बनना है, फरिश्ता बनना है, देवता बनना है, संपूर्ण बनना है, तो मैं कहाँ तक हूँ, कहाँ तक बाबा की आशा को पूर्ण कर रहा हूँ। ब्रह्मा बाबा हमारा इंतज़ार कर रहे हैं वतन में कि बच्चे कब संपूर्ण बने, कब हम परम धाम के गेट खोलें। तो बाबा का इंतज़ार कब पूरा करेंगे, क्योंकि यही संपूर्ण बनना है। या तो योग बल से बनेंगे या तो सज़ा बल से। अब सज़ा बल से बनेंगे तो जिसको बाबा कहते हैं मानी और मोचरा, किसी को डांट दो, डांट दो, गालियाँ दो, तब मारो और फिर दो रोटी दो। अब ये है ना, तो सज़ा खाई और जाके थोड़ा मोट बड़ा थोड़ा पद पा लिया, वो तो कितनी बड़ी इंसल्ट है, कितना बड़ा अपमान है। लेकिन बाबा कहते हैं नहीं, पास विद ऑनर होना है, सम्मान के साथ जाना है। हाँ, हम लोग कभी-कभी जब राखी हो, रक्षाबंधन पर जेलों में राखी बांधने जाते थे, आप टीचर्स बात जाती होगी ना, राख है मोरबी में राखी बांधते हैं कैदियों को, जेल में गए राखी बांधने के लिए। हाँ, तो हम तो बड़ा विचित्र लग देखते थे कि हम जब जाते थे वो जेलर, वो पुलिस वाले कितना रिस्पेक्ट से हमको अंदर ले जाते थे, एक के बाद एक ताला खोलते थे और कैसे वो कैदी वहाँ सब बैठे होते थे और इतना सम्मान से हमको बिठाते थे। और फिर जब चलो उनको भाषण वगैरह किया, राखी बांधी, लेकिन फिर हम जब उठते थे तो वो कैदी भावुक तो होते ही है मनुष्य आखिर, वो हमारे पीछे पीछे आते थे, पीछे पीछे, तो वो पुलिस वाले उनको धक्का मारते थे, <laughs> हम्म, आप लोगों को नहीं आना है बाहर, अंदर जाओ, बाहर नहीं आना है। और हम लोगों को रिस्पेक्ट से ले जाते थे। तो उनको तो धक्का मार के अंदर भेजते थे क्योंकि वो सोचते थे हम ऐसे निकल जाएं या फिर क्या पता। तो उनके आगे तो आंख दिखाते थे और हम लोगों को इतना रिस्पेक्ट से ले जाते थे। तो अंत में क्या होगा, हम्म? कहीं हम कैदी तो नहीं बन जाएंगे? <laughs> हाँ, जो हम लोगों को भी धक्का लगे, इतना सजाएं खाएं। आज बाबा की मुरली में था, यज्ञ के अंदर शुरू शुरू में बहुत बहनें ध्यान में जाती थी और ध्यान में बाबा उनको धर्मराजपुरी दिखाते थे।
और बहुत सज़ाएं भोगती थी, है ना, ऐसे महसूस होता था उनके चेहरे से, और चिल्लाती भी थी, जोर जोर से चिल्लाती थी और, और फिर नीचे आती थी और बाबा को कहती थी कैसे बाबा ने हमको धर्मराजपुरी की सज़ाएं दिखाई। तो बाबा उनको कहते थे कि बच्ची जो आपने देखा ना साक्षात्कार में, वो यहाँ ड्रामा करके दिखाओ। तो एक्टिंग करती थी, ड्रामा करके दिखाती थी। तो बाबा ने तो बहुत अच्छी बात आज कही कि वो जो उनको सज़ा मिली, उनको अनुभव हुआ हुआ तो होगा ना, परंतु जो उनका थोड़ा भी कोई हिसाब किताब था वो बाबा ने उसका चुकतू कर दिया, जो धर्मराजपुरी में उसको नहीं करना पड़ेगा चुकतू। तो इसलिए बाबा कहते हैं योग बल से सब विकर्म विनाश करो, जो फिर सज़ा बल काम में न लाएं। पर योग बल से सब विकर्म विनाश होना माना इतना अपने ऊपर ध्यान देना है, क्योंकि हमारे ऊपर कितने जन्मों का बोझा है। एक तो तिरसठ जन्मों का जो पापों का खाता है उसको चुकतू करना है। एक जन्म में कितने, इस जन्म में भी कितने पाप किए होंगे, सुन के नहीं किए होंगे, पता ही नहीं चलता ये पाप हो रहा है या पुण्य हो रहा है, कहाँ पता चलता है। तो इसीलिए एक एक जन्म के इतने होंगे तो तिरसठ जन्मों के कितने होंगे, सोचो तो सही। अब वो तो चुकतू करना ही है, और उसके साथ साथ फिर इक्कीस जन्मों की प्रारब्ध भी बनानी है। आप हिसाब लगाओ किसके सिर पर कोई ऋण होता है, अब वो ऋण उसको चुकतू करना है, तो वो ऋण भी चुकतू करना है और आगे के लिए जमा भी करना है, तो कितना कमाना पड़ेगा, हैं? चुकतू भी करना है, बहुत ऋण है, और फिर इतना भी इतना जमा करना है आगे के लिए, तो तिरसठ जन्मों का ऋण चुकतू करना है और इक्कीस जन्मों की कमाई करनी है, तो कितना कमाना पड़ेगा, तो कितनी कमाई हमको करनी होगी। और बाबा कहते हैं कमाई करना मुश्किल नहीं है, वो दुनियावी धन कमाने लिए तो फिर भी मेहनत लगती है, पर ये कमाई हमारी बहुत सहज है। बाबा कई बार कहते हैं ज्ञान रत्न जमा करते जाओ, ज्ञान रत्नों से खेलो, विचार सागर मंथन करो, मुरली की गहराई में जाओ, इससे आप धनवान बन रहे हैं। ये एक एक ज्ञान रत्न बाबा कहते हैं लाखों रुपयों का है, यही फिर सच्चे रत्न बन जाएंगे भविष्य के लिए। तो ज्ञान के सिवा और कुछ बुद्धि में लाने की ज़रूरत ही नहीं है। दुनियावी समाचार सुनने की कोई ज़रूरत नहीं है। राजनीति में क्या हो रहा है पता है, आज क्या है राजनीति में, सिद्धांतहीन राजनीति चल रही है। ये कलयुग अंत की निशानियां हैं, सब जो भी देख, देख रहे हैं सब कलयुग अंत की निशानियां हैं।
पांचों ही विकार अपने चरम स्वरूप में हैं, इसलिए हम तो उससे बिल्कुल दूर हो जाएं। तो दुनिया में क्या हो रहा है हमको सोचने की ज़रूरत नहीं है। अखबार पढ़ना, हाँ, न्यूज़ देखना ज़रूरत ही नहीं है। कई कहते हैं बस हम और कुछ नहीं, बस न्यूज़ ही देखते हैं। क्या ज़रूरत है, क्या न्यूज़ होगी? अखबारों में भी सब नेगेटिव न्यूज़ ही है। हम तो डबल विदेशियों को देखते हैं, कितना पुरुषार्थ करते हैं। हाँ, एक बार हम इसने उस दिन की अखबार दिखाई तो कोई थी बात नहीं, तो मैं पढ़ रही थी तो एक विदेशी बहन आ गई, तो मेरे को कहती है अब रावण का समाचार पढ़ रही हो, हम्म, रावण का समाचार। तो अखबार को उसने क्या कह दिया, हाँ समाचार नहीं रावण का समाचार, क्योंकि रावण राज्य ही है ना सारा। तो सचमुच हमने देखा कि बात तो सही है, हम क्यों सोचे भी क्यों। कलयुगी मनुष्य क्या क्या करते रहते हैं, क्या नहीं आजकल आता, सब बैड न्यूज़, गुड न्यूज़ तो है ही नहीं। पहले कहते थे no no news is good news, no news is good news, और अभी ऑपोजिट होगा, good news is no news, है ना, वो न्यूज़ है ही नहीं। अखबार में अच्छी अच्छी बातें हैं, कोई ऐसी बुरी बात नहीं कहेंगे। आज तो समाचार कुछ भी नहीं है, और बुरी बुरी बातें तो तो कहेंगे न्यूज़ है, हाँ समाचार है, समाचार है। अच्छी सा, अच्छा तो समाचार समाचार है ही नहीं। Good news is no news, only bad news is news, हाँ वही समाचार है। तो इसीलिए बाबा कहते हैं हमें ये इस संसार की बातों को सोचना भी नहीं है। तो दुनिया की निगाहों से तो दूर हो ही है, लेकिन आपको समय मिला है अपनी चेकिंग करने का, और वो चेकिंग आप कैसे करेंगे? बाबा के ये चार धाम जो ब्रह्मा बाबा ने इनमें तपस्या की, वो चार धाम जो ओरिजिनल धाम है ब्रह्मा बाबा के, उनका आप यहाँ इतना सुंदर अनुभव करोगे। वैसे 18 जनवरी पर कई सेंटरों पर चार धाम बनाते हैं, शांति स्तंभ भी बनाते हैं, हिस्ट्री हॉल जैसा बनाते हैं, और झोपड़ी भी बनाते हैं, और बाबा का कमरा भी बनाते हैं। भाई चार धाम की यात्रा करो, तो यहाँ तो आप ओरिजिनल चार धाम में आए हो। तो बाबा का कमरा, हिस्ट्री हॉल और शांति स्तंभ और बाबा की झोपड़ी, यहाँ पर बाबा कैसे तपस्या करते थे। तो इसीलिए आप जब यहाँ पर बैठें तपस्या करें तो क्या अनुभव करें।
सबसे पहले बाबा के कमरे में जब जाएंगे तो बाबा को माता पिता के रूप में देखें। बाबा के सामने बच्चे आते थे तो बच्चा बन के आ, आते थे, बच्चा, छोटा बच्चा बन गए और जैसे बाबा की गोद में गए, जैसे बच्चा बाप की गोद में जाता है, बस ऐसे बन जाओ। बाबा कहते हैं बच्चा बन जाओ तो बच जाएंगे, बच जाएंगे, दुनिया की हवाओं से बच जाएंगे, बच्चा बन जाओ। छोटा बच्चा कितना अबोध होता है, वो बाबा के कमरे में अपने आप को अनुभव करो। छोटा बच्चा बन गया, बिल्कुल निर्दोष, एकदम शुद्ध। जो बाबा कहते हैं बच्चा महात्मा समान है, इतना शुद्ध पवित्र हूँ मैं, बाबा की गोद में बैठा हूँ। तो माता पिता की गोद अनुभव करो बाबा के कमरे में। फिर टीचर के रूप में बाबा को हिस्ट्री हॉल में अनुभव करो, जहाँ बाबा बैठकर मुरली चलाते थे उसी गद्दी पर, अभी भी वही संदली है। बाबा बिना टेक लिए कैसे बैठते थे पलथी मार के, तिरानवे वर्ष की उम्र तक भी कभी हाथ में लकड़ी नहीं उठाई, कभी कमर नहीं झुकी, कभी चश्मा नहीं लगाया बाबा ने। पत्र लिखते थे, इतने बड़े बड़े अक्षर तो लिखते थे पर चश्मा नहीं लगाते थे बाबा। तो बाबा बाबा कहते डबल इंजन यहाँ काम करती है, तो डबल इंजन शिव बाबा और ब्रह्मा बाबा। लेकिन कितना निरहंकारी बाबा, हमेशा ब्रह्मा बाबा कहते हमेशा समझो शिव बाबा सुना रहे हैं, ब्रह्मा बाबा भी सुन रहे हैं, बच्चों को शिव बाबा सुना रहे, ब्रह्मा बाबा भी सुन रहे हैं। तो हिस्ट्री हॉल में जाओ तो बाबा को टीचर के रूप में याद करो, सुप्रीम टीचर मेरा कौन है जिसका कोई टीचर नहीं, और वो हमें सभी वेदों शास्त्रों का सार सुना रहा है। तो टीचर इतना ऊंचा मेरा, उसका नशा चढ़ाओ। माता पिता हमारे इतने ऊंचे, उनका नशा चढ़ाओ। परम पिता और आदि पिता, कितना बड़ा नशा है हमारा। फिर परम शिक्षक जिसका कोई शिक्षक नहीं, वो मेरा शिक्षक है, जिसने मुझे तीनों कालों का ज्ञान दिया है, तीनों लोकों का ज्ञान दिया है, त्रिकालदर्शी बना दिया है, जो मुझे सत्यनारायण की कथा सुना रहा है, तीसरा नेत्र देकर तीजरी की कथा सुना रहा है, अमर कथा सुना रहा है, अमर बना रहा है। नशा चढ़ाओ, टीचर का नशा। भगवान हमारा शिक्षक है।
फिर शांति स्तंभ पर जाओ तो क्या अनुभव करो बाबा सतगुरु रूप में। शिव बाबा सदगति करने आया है। ब्रह्मा बाबा की भी शिव बाबा ने सदगति की, ब्रह्मा बाबा ने हड्डियां गलाई, अपनी अंत तक सेवा की, किसी से सेवा ली नहीं, सेवा दी की, अंत तक, लास्ट दिन भी, अंतिम समय भी बाबा मुरली चला के आए और संपूर्णता को प्राप्त किया। न्यारे प्यारे तो होते ही गए थे बाबा, महसूस तो हो रहा था जैसे बाबा इतने उपराम हो गए, उपराम हो गए। दादियों को भी हमने देखा उपराम हो गए, उपराम हो गए। तो ये संपूर्णता की निशानी है, कर्मातीत बन गए, कर्म का कोई बंधन नहीं, जैसे न्यारे प्यारे हो गए। तो ब्रह्मा बाबा ने संपूर्णता को प्राप्त किया। तो शांति स्तंभ पर जा कर के ऐसे महसूस करो, मैं बाप समान संपूर्ण आत्मा हूँ और सब कुछ स्वाहा संपूर्ण बन के घर जाना है, गति सदगति मेरी हो रही है। और फिर बाबा की झोपड़ी में जाएं तो बाबा को सखा रूप में अनुभव करें। जैसे सखा से दिल की बातें की जाती है ना, तो दिल की बातें बाबा से करें, कुछ भी हो। बाबा से लड़ाई करनी है तो भी लड़ाई करो भले, दोस्त आपस में क्या करते, लड़ते भी है तो प्यार भी करते। हम जिन्स होते ना, ये हम शरीक होते हैं। माता पिता तो ऊंचे हैं, टीचर भी ऊंचा है, गुरु तो और ऊंचा है, लेकिन सखा अपने जैसा है। तो बाबा से खूब बातें करो, जो भी दिल की बात हो वो बाबा से कहो। कुछ भी हो, मन में कोई भी परेशानी भी हो, कुछ भी हो, समस्या है, बोझ है, बाबा को दे दो, बाबा को दे दो, लिख लो, बाबा को पत्र लिखो। आपको रोज़ पत्र लिखने के लिए भी कहा जाएगा, चाहे बाबा को पिता रूप में पत्र लिखो, शिक्षक रूप में पत्र लिखो, सतगुरु रूप में पत्र लिखो या सखा रूप में लिखो, जिस भी संबंध से लिखो, लेकिन जो दिल की बात वो बाबा को बता दो, स्वाहा कर दो। और बाबा हाँ, उस यज्ञ कुंड में स्वाहा कर देगा, जल कर राख हो जाएगा। तो ऐसी तपस्या करनी है, क्योंकि तप तपस्या माना तपना, तपना माना आग में जलना। एक है योग में बैठना, बाबा को याद कर रहे हैं, हल्के रूप में भी ले सकते हैं, लेकिन तपना, तपना माना एकाग्रता। जैसे सूरज की किरणें धरती पर पड़ती है लेकिन कुछ ऐसे जलता नहीं है, पर जब एक कॉन्वेक्स लेंस होता है वो शीशा, उसके थ्रू सूरज की किरणों को केंद्रित करते हैं और वहाँ कागज़ रखते हैं, तो केंद्र पर सूरज का प्रतिबिंब बनता है और वो प्रतिबिंब कितना छोटा होता है लेकिन पूरे सूरज की जैसे शक्ति होती है उसमें, और वो कागज़ को जला डालता है, आग निकलती है। अब यहाँ आग निकलने की तो बात नहीं है, तपना माना इसको बाबा योग अग्नि कहते, एकाग्रता। इतनी एकाग्रता हो बस एक बाबा दूसरा ना कोई, उस बिंदु में सिंधु देखो। ये बिंदु रूप की अवस्था, बीज रूप की अवस्था। देही अभिमानी बनते बनते, हाँ, बाबा से बातें करते, रूह रिहान करते, आशिक माशुक। आज बाबा ने ये भी कहा मुरली में, माशुक मैं एक ही हूँ, आप सब आशिक हो। तो सच्ची आशिकी दिखाएं बाबा से ही सच्ची प्रीत हो, कोई देहधारी के तरफ लगाव न हो, न झुकाव हो। और फिर उनकी याद में ऐसे एकाग्र हो जाओ, इसी को कहते हैं लवलीन स्थिति, क्योंकि वो सत्यम शिवम सुंदरम है। तो सत्य से प्रीत होती है, कल्याणकारी से प्रीत होती है, शिवम सुंदरम सुंदर चीज़ से प्रीत होती है। तो सबसे सत्य तो शिव बाबा है, सुंदर भी सबसे शिव बाबा है, गुणों में सुंदर। तो सत्यम शिवम सुंदरम से इतनी प्रीत हो हमारी, जो उनके संग में हम भी इतने ऊंचे हो जाएं। तो ऐसी तपस्या करनी है। और कोई बातें बुद्धि में आए तो फुल स्टॉप एक सेकंड में। मैं आत्मा बिंदु, बाबा बिंदु, ड्रामा बिंदु, बिंदु बन जाओ। हाँ, बिंदु को याद करो और बिंदु लगाओ। कुछ भी बात मन में आए, बिंदु, आपका एक ज़ीरो ऐड हो गया, ये कमाई हो गई आपको। फिर और फिर कुछ बात याद आ गई, बिंदु, ड्रामा, बिंदु, दूसरा ज़ीरो ऐड हो गया, कमाई हो गई। आप ज़ीरो ऐड करते जाओ, हाँ, करते जाओ तो क्या होगा, कमाई होती जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा कि कमाई होती जा रही है। तो ऐसी कमाई हमको करनी है यहाँ तीन दिन। थोड़ा मन भटके उसी समय को मन को, हे मन तुमको कहीं नहीं जाना है, कहीं नहीं जाना है, तो आप वो मर गई दुनिया, अपने मोबाइल सब। इसलिए हाँ, ऐसा आप यहाँ अगले तीन दिन अनुभव करना।
और जैसे सबका अनुभव है, जो भी भट्टी में कर आते हैं भाई बहनें, वो यही अनुभव करते हैं कि हमने बहुत बहुत अनुभव किया। आप पहले भट्टी वालों से तो मिले नहीं होंगे ना, मोरबी के जो कल गए मिले उनसे? नहीं मिले होंगे। तो ज़रूर आप भी ऐसे ही अनुभव करेंगे, मेरा पूरा विश्वास है। तो बाबा के बेहद घर में आप सभी का स्वागत है। फिर से सभी आराम से रहे होंगे, सबको ठीक अकोमोडेशन मिल गई, ठीक रहा सब कुछ, तो बहुत अच्छा। फिर मिलते रहेंगे आपसे ज़रूर, और भी सवेरे भी मिलते रहेंगे, दिन में भी मिलते रहेंगे। और खूब आप यहाँ बाबा के घर में वरदानों से अपनी झोली भरना, ठीक है। अच्छा, omshanti, omshanti, omshanti.
तो अवश्य ही सब कुछ क्लियर हो गया होगा कि हमारे भट्टी का लक्ष्य क्या है, कैसे करना है। तो एक हाथ हिलाकर दीदी का धन्यवाद करते हैं, शुक्रिया करते हैं, आभार मानते हैं।